Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक दो नहीं बल्कि सात सिटी के cricket trial की डेट और वेन्यू की अपडेट लेकर आया हूं। और दोस्तों इसमें सभी एज ग्रुप के प्लेयर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और दोस्तों इनके REGISTRATION भी जल्दी क्लोज होने वाले हैं, उसकी डेट भी मैं आपको वीडियो के बीच में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कर देना। तो दोस्तों आज मैं आपको जिन cricket trial के बारे में बताने वाला हूं वो है Spc Sports League के cricket trial. तो दोस्तों Spc Sports League को नहीं जानते तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप Spc Sports Cricket League के cricket trial में पार्टिसिपेट करते हो और आप टॉप के 50 प्लेयरों में रहते हो तो आपके पास मौका है जीतने का साल तक की स्पॉन्सरशिप, जिसमें कि आपका रहना, खाना पीना, cricket academy, cricket kit, BCCI level की cricket कोचिंग का सारा खर्चा Spc Sports League की तरफ से किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं हो रहा तो आप यहाँ पर पिछले साल सेलेक्ट हुए प्लेयरों के और उनके पेरेंट्स के रिव्यू भी यहाँ पर देख सकते हो।
हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था सर एसपीसी से ये सब मिलेगा हमें। कुछ लोग होते हैं कि जो cricket के नाम नाम पे कुछ पैसे बना लेते हैं, लेकिन आपने जो जितना लिया है उसमें ज़्यादा ही प्रोवाइड किया हम लोगों को। और खाना और फैसिलिटी सब अच्छा ही था और ग्राउंड भी अच्छा बन रहा है सर, तो ग्राउंड के बारे में कोई शिकायत नहीं है सर, सब कुछ अच्छा है।
जो हॉस्टल की बात की जाए वो तो आउटस्टैंडिंग, और आपकी जो सर्विसेज है वो तो जस्ट अनबिलीवेबल। मतलब हम लोग ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि हम पंद्रह सौ रुपये पे करके और अ, मतलब इतना एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। मतलब आपने जो खाना प्रोवाइड किया उनकी जो क्वालिटी थी आउटस्टैंडिंग, और ग्राउंड की बात की जाए बहुत बढ़िया।
मतलब एक एक चीज़ का ध्यान रखा, मतलब कि बार बार तीन बार पूछ के जाना कि आपको ये अच्छा लगा नहीं हुआ। एवरीथिंग वाज नाइस, फाइन, बहुत बढ़िया लगा। यहाँ आके हमको ऐसा लगा कि।
तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि Spc Sports के cricket trial का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, और उसके बाद मैं आपको इनके cricket trial के वेन्यू के बारे में बताऊंगा और उसके बाद REGISTRATION कैसे करना है वो भी बताऊंगा। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक वेन्यू पर सिर्फ 300 प्लेयर ही ट्रायल दे सकते हैं। ये 300 प्लेयर तीन अलग-अलग एज ग्रुप के होंगे, यानी कि एक एज ग्रुप के 100 प्लेयर एक वेन्यू पर cricket trial दे सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अंडर 14 से लेकर अंडर 16 तक के 100 प्लेयर, अंडर 19 के 100 प्लेयर और अंडर 23 और सीनियर्स के 100 प्लेयर एक वेन्यू पर cricket trial दे सकते हैं। और दोस्तों इन 100 प्लेयरों में से 22 प्लेयर सेलेक्ट किए जाएंगे अगले राउंड के लिए, यानी कि 300 में से 66 प्लेयर सेलेक्ट किए जाएंगे अगले राउंड के लिए। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं Spc Sports League के cricket trial date और वेन्यू के बारे में। तो दोस्तों इंडिया में पहली बार होने वाला है कि एक ही डेट को चार अलग-अलग स्टेट में cricket trial होने वाले हैं, जबकि दूसरी लीग में ये होता है कि एक cricket trial एक स्टेट में होता है और उसके बाद दो चार दिन के बाद किसी दूसरे स्टेट में होता है। लेकिन Spc Sports में इंडिया में पहली बार ये हो रहा है कि एक ही दिन चार स्टेट में cricket trial हो रहे हैं। तो दोस्तों ये होने वाले हैं 17 जून को पटना, लखनऊ, नागपुर और जबलपुर में। तो दोस्तों आप इनके वेन्यू यहाँ पर देख सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं कि जो 17 जून को cricket ट्रायल होने वाले हैं उसके जो REGISTRATION है वो क्लोज हो जाएंगे 15 जून को। और दोस्तों इसके बाद जो बाकी के वेन्यू है और उनकी जो cricket ट्रायल होने वाले हैं वो होने वाले हैं 19 जून को। ये होने वाले हैं दिल्ली में, चंडीगढ़ में और जयपुर में। और दोस्तों आपको बता दूं कि जो 19 जून को cricket ट्रायल होने वाले हैं उसके REGISTRATION 17 जून को क्लोज हो जाएंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपने Spc Sports League में REGISTRATION कैसे करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। करना है तो दोस्तों सबसे पहले आपने Spc Sports की वेबसाइट पर जाना है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहां पर डिटेल पढ़ सकते हैं। और उसके बाद REGISTRATION करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपने यहां पर अपना नाम भरना है और उसके बाद अपने फादर का नाम और उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी, अपनी सारी डिटेल फिल कर देनी है और उसके बाद REGISTRATION यहाँ पर कर देना है। और दोस्तों REGISTRATION की फीस है मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। तो दोस्तों मैं आपको इनकी वेबसाइट का लिंक और इनके इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर भी अपडेट ले सकते हो। और इनके जो चंडीगढ़ के cricket ट्रायल हैं उनके जो वेन्यू की अपडेट है वो इनके इंस्टाग्राम पर आएगी, तो वो भी आप जाकर चेक कर सकते हो। तो दोस्तों जल्दी से जाइए Spc Sports League की वेबसाइट पर, वहां पर जाकर अपना REGISTRATION कीजिए और अपने सिटी में cricket ट्रायल जरूर देने जाएं। और आपको मौका मिल सकता है दो साल तक की स्पॉन्सरशिप जीतने का, जिसमें आपको मिल सकता है BCCI और आईपीएल लेवल के कोचेस से अपनी cricket की बारीकियां सीखने का मौका। तो दोस्तों ये थी Spc Sports की cricket ट्रायल की डेट और वेन्यू। तो दोस्तों आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।